महाप्रक्या पूछो जीनपति सरूपो गुरुवरण जो आदमी जीने की कला जानता है वे बहुत कम दुखी बनता है और जो जीने की कला नहीं जानता वे रोज दुख भोगता रहता है हमें उस कला को समझना है कि जीने की कला क्या है जिससे आदमी दुखी नहीं बने कि वे लोग बहुत दुख पाते हैं जो कामनाओं और पदार्थों में आसक्त हो जाते हैं यानि आसक्ती दुख पेदा करने वाला एक कार खाना है जहां दुख पेदा होते रहते हैं और दुख से मुक्ड होने का उपाई है अनाफ सक्ती जीने की कला है वे महान कला है कोई बिदेशी यहां रहा बड़े पद पर था जाने लगा तो उसने जितना सामान था बड़िया कार सही बड़िया कार बड़िया सोफा से छारा यहां दे दिया बेश दिया थोड़ा बहु हमें जरूरत नहीं है जितने दिन काम में लिया ले लिया अब जब जा रहे हैं तो छोड़ देंगे हमें कोई कमो नहीं है ये अनासक्ति की भावना पेदा हो जाए कि काम लो बंद हो उम्मत उससे बंधने से दुख पेदा होता है और काम लेने से कोई दुख पेदा नहीं होता काम लियार छोड़ दिया आज में आसक्त नहीं होगा बंधन नहीं होगा दुख नहीं होगा और जब आसक्त इतने हो गए कि उसके बिना तो रहा नहीं जा सकता वह चीज़ खाए बिना में रह नहीं सकता वैसा कपड़ा पहने बिना में रह नहीं सकता और वैसा काम किये बिना वैसा भोग किये बिना में रह नहीं सकता इतनी गहरी आसकती जब पेदा हो जाती है तब समस्या पेदा होती है झाल झाल